इसे हो गया वारोन एलुमिनियम और इनके कंपाउंड के इंपोर्टेंट यूज क्या क्या होते हैं नमस्ते मेरे नमने दिद्द दलाल है और इस लेक्चर में हम इनहीं प्रशनों के उत्तर खोजने कोशिश करेंगे ओके अब बता हूं क्या पढ़ते हैं वही इस बताओ यूज ऑ बोरोन एलुमिनियम एंड देर कंपाउंड आव थोड़ा भया बहुर्टा इलुमिनियम के थोड़े कंपाउंड सुरूरू के यूज के बारे में और बात कर लेते हैं वरों क्योंता है थान रखियो मां प्योर और प्योर एलिमिनियु की बात कर रहा हूं मैं समझ के बात और फिरम क्या पढ़ेंगे उनके था श्राइब करें अबिए इसम मोर्ण इसमेल अध्राइड वरान के बार्ट बहुता है एक्स्रीमली हार्ड रिफ्रेक्टरी सॉलिड ओफ आई मेंटिंग इसका मैंटिंग अध्या बोलो भई लो क्या है देंस्टी एंड वेरी लो एलेक्रिक्रिक्टिटी फाइंड मैं एप्लिकेशिंस बॉर्ण फाइबर्स क्या बॉलेट प्रूफ वेस्ट जो नहीं है पुलिस वागर भई आपको पता होगा जब यह कहीं काउंटर रेड करनी हो तो यह बॉलेट प्रूफ वेस्ट पेंगे चलती है तो उसको बनाने में इसका इस्तमाल होता है कापर बॉलेट प्रूफ वेस्ट ठीक है एंड लाइट पॉजट मेटिल फॉर एयरक्राफ्ट अब एयरक्राफ्ट अगर भारी होंगे तो जितना यात्रियों को या समान को उड़ाने में जितना तियल लगेगा उससे जयदा तिल का लग जाएगा उस जहाज को खुद उड़ाने बाद आपको पले पड़ी तो वहाँ पर काफी स क्योंकि वहाँ पर चीज़ों को जितना हलका हो उसके उतना हलका रखने की करते हैं भारी चीज़ों से बने आप अरे भाई सिंपल सब्सक्राइब कि आफ आप काफ जाहज पूड़ा लेते हो आप लोग जाहज बनाएक है इसमीड आइस इंपल जाह रहो है लोगए कि परीट सब्सक्राइब यह को समझ में जितना हलका उतना क्या होता है बैटर लोग एक जहाज बनते हैं उनको भी क्या होताँ स्टील के भी जहां उसके स्टील उकमकर इस्तेमाल करने की ट्राइब करते हैं ओक होता है बारों टैना इस टोप हैज हाई एबिलीटी तो एब्जोब न्यूटरों एंड पॉर मैक्तल बॉराइड्स और यूज दिन्युक्लियर मिस्ट्री एज प्रोट्रेक्टिव शील्ड एंड कंट्रोल रोड अभी नहीं तो बोल दिया एक लाइन में ठीक है जो हमारे पास क्यों होते हैं बॉराइड्स ठीक बात यह बॉरॉन के कश्वाइब अब बॉरॉन क्या करता है यह नूट्रों को एबजोब कर सकता है और देखो बॉराम टैनिके ट्रोब घैन से टोप है यह नूट्रॉन को एबजोब कर सकता है तो तो mental वोराइड में उन्का च्रूल होती है को मान लिया नियूकली रियक्षिन पता क्या होता है अगर आपने कंट्रोल ना करो तो आउट ओफ कंट्रोल हो जाएंगी देखो होता क्या है एक यूरेनियम 236 का न्यूकलीस है किसका एक यूरेनियम 235 न्यूकलीस है किसका यह इस पर न्यूट्रोन वारो तो यह टूटे आदो में किसमें बैरियम और क्रिप्टन यह एलिमेंट दो अलग अलिमेंट में टूट जाएगा और इस प्रोसेस में निकलेंगे तीन न्यूट्रोन कितने प्रणा अपने कभी यह खूंट आंए को और बनी को मजश्मिट को यह टीन थो अबोलहूं है मैंचरो में निका मास्ट क्गेंग वह टूट्य हम पाने हम आस मेंदरीन भूंट कोो थो दूंगे 6 हो मैंने ला ऊफ कंजरूशन मास्कों नहीं वहलें कि एक्वी मास्क्ट नहीं होतानां है सब्सक्राइब किसमें और एनर्जी किसमें मास में इस इकोल टू एंसी स्कॉर नहीं होता क्या तो आपको पता होगा वही कि अब यह ती न्यूट्रॉन है अगर इनकों फ्री चोड़ दें तो आगे जाए क्या करेंगे तो फिर नो नो निकलेंगे और इस रियक्शन में एनर एक टूटा यह बने और यह निकले नारजीनिकली अभगले स्टेप में इन फ्र हैंने को परेंघ Любल अग्ला करेंगे और सुनार गशाम अगरों को वे तो प्हले न्यूट्रों ने एक तोर दिया तीन दोर निकले नो पेन तैने नो निकले में तो दोड़ हुआ ठीन नून तो इस वो जाएगा अनर्जी का बनता है तो इसको बोलते चेंड रियक्षिन शुरू करके छोड़ दे तो क्या हो जाएगी अनकंट्रोल्ड लेकिन जो बोरॉन होता है लेकिन क्या करूं अगर मैं बोरॉन की रोड़ इसमाल कर लो तो मैं क्या करूं भई मैं टी नीटरों जो निकले हैं तो एक को क्या करूं एब्सूब कर वालो बोरॉन रोड के उपर इस पे तो आगे कि जाए गाना तो एनर्जी फिर अनकंट्रोल दूपाएगी वही तो नू और एक्सेंड बोरिक एसिड इस इन दी मैनुफेक्टिन ओफ ही त्रेजिस्टेंट ग्लास बोर एक्स और बोरिक एसिटेंट ग्लास जो बहुत ज़्याद आम तोर पे ग्लास को हालका सा गरम करते ही वो तूट जाता है नहीं आपको और बोलो भई ग्लास वूल एंड ठीक है बात अच्छा बोर एक्स इस और फ्लक्स पोर सॉल्डरिंग मैटल ठीक है अरे आप वो नहीं करते वही ता इलेक्ट्रोनिक्स का समान लेका आप सॉल्डरिंग टक्या लगाते हो यह पता आपको वह बोई गो तो काम भीतना पसंद दोता है एलेक्ट्रोनिक गजट समारना ठीक करना रिपेर करना नहीं वह सॉल्डरिंग आर नोती है हां में तो सब यह दो के पास यह मशीन जरूरों होती हुई तो उनको चीजों को खोलने में और उनको ठीक करने बड़े मज़े आते हैं ठीक है नहीं भी आप ने आपकी पास है उस शुचा लेक्ट्र दि टेक टेक होते चले जाएंगे लैप्टोप है वाई को और एलेक्ट्रोनिक गजट है तो ठीक करने फिर आपको खुद मज़े आते हैं तो आपको यह बता बता हुआ आपको यह फोल्टरिंग मैटल्स फोर हीट स्क्रेच एंड स्ट्रेंड रिस्टेंट ग्लेस्ट गोटिंग को अब बोलो भी अर्थन वेयर्स एंड ऐसी कॉंस्ट्विंट ओफ मेडिस्नल सौप मेडिस्नल ली यह मेडिकेर तो नहीं कूँगा मैं बता हुए मैडिकेर क्या का बता है जो मेना एक खास बात है जो लड़की यह जो वाली साबुन लेती मिल जाए ना बाकी लड़के उसके बास बैठना बंद कर देती है पता आप कोई चीज का और इसको सब के बार मता जाएगी इसके पास ना मैठी हो इसको सर में चुए है ऐसे बोलते हैं वही उसको बिलकु उसका बहुचकार सा कर देते हैं ठीक है ऐसे बश्कार से कई पॉलिटिकल पार्टी इस अपने सीनियर्स का बहुचकार कर देते हैं ओके सिरेड़ दोग पॉलिटिकल दोख सिंभारू है आपर अगया पूए समझ में अरे बोलो ठीक है एन एको सोलुशन ओफ और थो बोरी इस जनरली यूजड एज माइल्ड एंटी सेप्टिक बोरिक एसेड का हलका सा सॉलुशन कहां इस्तमा लाएगा एंटी सेप्टिक कहीं चोट लग जाए उसको दो लो निसम्जाब कि वहां पर वही क्या बोलते हैं इन्फेक्शन ना हो पाई आगे आपको और क्या है एलु आपको पता है मौर कंडुक्टिंग कॉन सा होता है कॉपर वैसे क्या होता है मौर कंडिक्टिंग को नहीं तो कॉपर होता है लेगिंगा वेट वाईवेट पर एक चंपर करें तो एलुमीनियूम की एलेक्ट्रीकल कॉपर है इसलिए अपने दिखा होगा का प्रिजिग जहां पर कॉपर महंगा पड़ता है यजब आपको पड़ता है न तो क्या लिए आपने लगा दिये अगर गवर्मेंट गोल्ड कितार लगा देवार तो पावए ना मिलेंगे नियुक्तर चांदी कितार लगवाद हो फिर तो एलमीनी मॉर कोप और दस्माल होते हैं ठीक है और मैं आपको बताऊं कोप पर के और इनका सिक्के भी जाते हैं क्या तेंक करते हैं कि पहले गोल्ड के सिल्वर के कोप पर के और अब नहीं आते हैं ठीक बात और भाई एक्स्टेंसिवली यूजब इन आल्मोस्ट एवरी इंडस्ट्री एंड एट फॉंज विद ये कॉप पर मैगनीज मैगनीशियम सिलिकॉन जिंक इन सब के साथ क्या बनाएगा ऐल आप यूजब रोड वायर्स प्लेट्स फोईल एलमिनियुम फोईल सब को पता है और ना वह तो बई मैं आपको बदो एलमिनियुम के जो बाल्टी होते थी उसमें अपनी बैसों को पानी पिलाया करता सुझ बड़ा यूज और एलमिनियुम की फोईल में आप सब कूल में शकूल में खाना लेकिशाय गपीशक्तिक तग्या करते क्या है और बोलो घ्रीक हो ठीक हो ठीक है यूज दिन फेकिंग यूटेंसिल में बरतन बांडे बनाने में इनका बवतायत में प्रियों किया जता है वह बह्लो बैने एल इंट्रांस्पोर्टेश्टि एंडिस ची ब एपने लेकिन यह जहरी लेकिन उत्हुता है इंसान को मारे वही टॉक्सिक होता है इंसान को मार थो उत्वाइब तो तो अल्मिनियम के जो बरतनों में खाना नहीं बना करते हैं इस सबसे बैस्ट आपके लोगे बरतनों क्कुन से भई और मापको दो नहीं है आप एवन जो यह नौन स्टिक कुवेर लेती हो क्या लोह का बरतन पर काखा न चीए जिसमें नौन स्टिक ना ओ क्या क्कुन से कि देए नौन स्टिक उसके उपर एंदर एक वह आती हैल्म इसके उपर पर टैफल्ओ की आती है आप भू बनाने के अ कि अरे बोलो भाई चिला वगएर बनाने के लिए बरतन मीं आते क्या क्या तव में आते अब नंस्टिक का करोगी खाना बनावे ना जल्दी की उसमें खाना जल्दी शबग जाएगा लो आगे उसमें पतली फिल्म आती है टैफलोन किसकी वही आज कर टैफलोन आपके पड़ाएंगे फोली मर्स में तो वह बड़ इस्तमाल होते हैं लेकिन उज़ टैफलोन होता है ना वह बहुत ही खत्रना को तो हमारी बोड़ी में अलका फुलका जता रहता है और दुनिया बर की केंज और कार्स होनी जैनिक होता तो हर्जेगे उन में क्या आते खाना इसमें खाना चिपकता हो वो उसमें थोड़ा घी बेश्के लगेगा ज्यादा लेकिन उसमें इंसान को नुकसान नहीं होगा नौन स्टिक जिसके ऊपर भी नौन स्टिक हमिज जाए न उस बरतन में खाना नहीं को यह बना है लेकिन आज गर्ट तवा ढूंब रहा मुश्किल है स्टीकी वाला सारे क्या मिलेंगे आपको क्या कि उन्हाइब दो जाते हैं तो भाई इस लेक्चर में इतना है अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्णिया कि अगरें सुझाओ है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हैं मैं उनके उत्तर देने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगा तुब ठीक है मिलते हैं अगले लेक्चर में तब तक के लिए नमस्ते कि अगरें सेक्षिन ट्रहस्ट और फ्रश्ग्यों एजए हैं तो आपके कि अगरें सेक्षिन प्रश पूरी येज़ एए्य।